तो दोस्तों सब्सक्राइब करने से कुछ नहीं होगा, सामने में जो बेल बटन है उस पर क्लिक करें और मेरे आने वाले वीडियोस देखें सबसे पहले। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ android फ़ोन्स के 5 सीक्रेट settings के बारे में, और अगर आप इसे यूज़ करेंगे तो आप यूज़ कर पाएंगे कुछ नए फीचर्स और वो भी बिना कोई एडिशनल सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करे, और इसके लिए रूट एक्सेस का भी ज़रूरत नहीं पड़ने वाला। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप सभी का तहे दिल से शुक्रिया करता हूँ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए और मुझे सपोर्ट करने के लिए। तो दोस्तों मेरे चैनल का 5000 सब्सक्राइबर्स होते ही मैं अपना व्हाट्सएप नंबर आप सभी के साथ शेयर करूंगा ताकि आपका कोई भी टेक्निकल प्रॉब्लम का सोल्यूशन मैं तुरंत दे सकूं। और तब तक ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। तो आज के वीडियो को शुरू करता हूं, मैं सनी और आप देख रहे हैं the technoboy. तो सीक्रेट settings को यूज़ करने के लिए आपको जाना पड़ेगा settings पर, फिर फ़ोन settings पर जाकर आपको बिल नंबर पर 7 टाइम्स क्लिक करना पड़ेगा। फिर एक नया ऑप्शन जनरेट होगा developer option के नाम से। तो दोस्तों यहाँ आपको मिल जाएगा ढेर सारा सीक्रेट settings पर मैं आज आपको 5 यूजफुल settings के बारे में ही बताने वाला हूँ। पहला यूजफुल settings है USB debugging. तो दोस्तों हम सभी अपने फ़ोन को कभी ना कभी PC के साथ कनेक्ट ज़रूर करते हैं, डेटा ट्रांसफ़र करने के लिए या अपने फ़ोन पर कुछ फ्लैश करने के लिए, और तब हमें ज़रूरत पड़ता है USB debugging mode को ऑन करने को। और इसके बाद हम कोई भी PC के साथ अपने फ़ोन को कनेक्ट कर सकते हैं, वो भी बिना कोई एडिशनल सॉफ्टवेयर के मदद से। दूसरे नंबर पर मैं रखता हूँ force right to left layout direction. तो दोस्तों हम में से कई लोग लेफ्टी होते हैं जो अपने सारे काम लेफ्ट हैंड से करना पसंद करते हैं, तो ये settings बस उनके लिए ही है। और ये settings को ऑन करने के बाद हमारे फ़ोन के सारे ऑप्शन राइट साइड पर शिफ्ट हो जाता है, और इससे जो लेफ्ट हैंडेड लोग हैं उनके लिए मोबाइल चलाना बहुत ही आसान हो जाता है। तीसरा सीक्रेट settings है आपके फ़ोन के एनिमेशन settings. तो दोस्तों इसके लिए 3 ऑप्शन मिल जाता है, Windows animation scale, transition scale and animator duration scale. अगर आप इन तीनों के ड्यूरेशन को बढ़ा देते हैं तो आपको हर एक क्लिक पर एनिमेशन तो ज़रूर दिख जाएगा, पर आपका फ़ोन स्लो काम करेगा। और अगर आप ड्यूरेशन को 0 कर देंगे तो आपको कोई एनिमेशन दिखने को नहीं मिलेगा, पर आपका फ़ोन स्पीड हो जाएगा। तो ये आपके ऊपर है, आप कैसा पसंद करते हैं। अगर आप फ़ोन में गेमिंग करना पसंद करते हैं और हाई एंड गेम्स खेलते हैं तो ये settings आपके लिए है। तो दोस्तों आपको सीधे आना होगा developer option पर और फोर्स 4x MSAA option को अनेबल करना होगा, जिससे आपका फ़ोन नहीं अटकेगा और आप हाई एंड गेम्स खेल पाएंगे बिना कोई लेगिंग के। पांचवा और सबसे आखिरी नंबर पर मैंने रखा है kill app back button option को। तो दोस्तों शायद आप अपने बैकग्राउंड ऐप्स को क्लीन करने के लिए कोई एडिशनल एप्लीकेशन ज़रूर यूज़ करते होंगे, पर अभी से आपको कोई एप्लीकेशन का ज़रूरत नहीं पड़ने वाला। आपको बस ये ऑप्शन को अनेबल करना है। फिर जब भी आप बैक बटन को लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आपका बैकग्राउंड एप्लीकेशन क्लियर हो जाएगा।
आशा रखता हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा और कमेंट सेक्शन पर कमेंट करके आप अपना वीडियो रिक्वेस्ट कर सकते हैं। लाइक करें इस वीडियो को, शेयर करें अपने प्यारे दोस्तों के साथ और हाँ, सब्सक्राइब ज़रूर कर लें क्योंकि मैं इस तरीके का वीडियोस बनाता रहता हूँ।